समस्याओं को देखना, भोगना और उन पर टीका टिप्पणी करना समय, ताकत, क्षमता और पीढ़ियाँ बर्बाद करने से अच्छा है कि उन पर विचार कर समूल उनका नाश कर मानव कल्याण की दिशा में काम करना ये ज़्यादा बेहतर है। इस दिशा में अनेक संस्थाएँ काम कर रही है, पर बात बस इतनी ही है कि हम हमारे स्तर पर क्या करते हैं वही मायने रखता है। सरकारें, संस्थाएँ, नेता लोग, पुढारी भाई इत्यादि क्या करते हैं, इससे ज़्यादा यह महत्वपूर्ण है कि हम स्वयं क्या कर रहे हैं। जब हम किसी विषय में काम कर रहे हों तभी हमको उस पर बातचीत, टीका टिप्पणी करने का अधिकार है। तो इसलिए कर्मयोगियों के नाते हमारे लक्ष्य का सबसे महत्वपूर्ण बिंदु बस यही है कि हम समस्याओं, उस पर राजनीति, अर्थशास्त्र, बाजारीकरण कर आम जनता के नुकसानों को उनको बतला कर उनकी ही सहायता से swarnimbharat के निर्माण के संकल्प में लगे रहें। उदाहरणार्थ, बाजार में बहुत सारी बिना काम की वस्तुएँ हैं, उनके निर्माण बिक्री पर हम नियंत्रण नहीं कर सकते क्योंकि दुनिया में अच्छे बुरे दुनिया दोनों का समन्वय है, परंतु उनका उपयोग करें अथवा नहीं इसका विवेक लोगों में जागृत अवश्य ही हम कर सकते हैं। लेकिन कैसे? बिनु सत्संग विवेक न होई, ऐसा तुलसीदास जी गोस्वामी जी ने कहा है। ऐसी वस्तुओं का समूल नाश हमारा दीर्घकालीन संकल्प निश्चित ही है, लेकिन लोगों को सत्संग, सत शिक्षा, संस्कार, नीति मूल्य सिद्धांत बतलाकर विवेकवान बनाना ये अल्पकालीन और त्रिकाल बाधित संकल्प है। यह समस्या सही और गलत की नई नहीं है, अनेक युगों से चली आ रही है। जैसे महाभारत क्यों हुआ, इस ऐसा प्रश्न पूछने पर लोग कहते हैं कि द्रौपदी ने दुर्योधन के लिए जो कहा कि अंधे का बेटा अंधा, इस कारण से सारी महाभारत हुई। ऐसा कारण अनेक लोग कहते हैं, लेकिन इसमें चूक द्रौपदी की नहीं, दुर्योधन की ही है। द्रौपदी ने, द्रौपदी अगर नहीं कहती तो कोई और कह देता, कोई और दुर्योधन को ताना मार देता। तो ये तो दुर्योधन के विवेकहीन होने की वजह से इस सारे प्रकार का दुर्व्यवहार द्रौपदी के साथ सारी सभा के सामने किया गया और इसलिए महाभारत हुई। जगत में दुराचार, व्यसन, बदमाशी सब जगह है, लेकिन विवेकपूर्ण नियम धर्म कर्म से पक्के रह अगर हम रहते हैं तो कोई समस्या होती ही नहीं, सदा कल्याण ही होता है। बुराई का कोई अस्तित्व ही नहीं होता बिना सच्चाई या अच्छाई के। उदाहरणार्थ, अंधेरे का कोई अस्तित्व नहीं है, प्रकाश का नहीं होना ही अंधेरा है। और प्रकाशमय परमात्मा सूर्य नारायण के रूप में भौतिक और लौकिक जगत में सूर्यमंडल में विद्यमान है। उसी प्रकार प्रत्येक जीव मात्र के हृदय में भी प्रकाशमय परमात्मा विद्यमान है, जो हमको देखने की, सुनने की, समझने की, बोलने की, अनुभव करने की शक्ति देता है। अगर जगत में अंधकार रूपी बुराई है तो हमारे भीतर भी प्रकाशमय परमात्मा रूपी सच्चाई, अच्छाई भी है, जो अखंड, निरंतर, अविनाशी और सर्वकाल है। जीवन का सबसे मुख्य एक ही उद्देश्य है, इस चेतन प्रकाशमय परमात्मा का अनुभव। यही स्वयं को जानना है, जैसा महर्षि रमन जी महाराज ने कहा है। यही जीव का शिव से मिलन है, यही आत्मा का परमात्मा से मिलन है, यही नर का नारायण से मिलन है, यही महासमाधि है, यही परम गति है, यही परमानंद की प्राप्ति या अनुभव है। ये इसी को एनलाइटनमेंट या मृत्यु जन्म के बंधन से मुक्त होना या सदा सदा के लिए लिबरेट होना ऐसा कहा गया है। इसके हेतु श्री भगवान कृष्ण कन्हैया ने श्री भगवत गीता जी में तीन मार्ग बतलाए हैं। योगियों के भांति ज्ञान योग, भक्तों या संतों के भांति भक्ति योग या अन्य सभी के लिए कर्मयोग। यह कोई एक दूसरे से भिन्न नहीं है। कोई भी मनुष्य कोई भी मार्ग चुन सकता है और कोई भी मार्ग से चलते चलते अंत में वो इन तीनों मार्गों के हेतुओं को प्राप्त होता है और अंत में परम आनंद को प्राप्त होता है। इस बात को हम भक्तमाल व अनेक योगियों के चित्र, चरित्र से जान सकते हैं। हमारे लिए सब कुछ छोड़कर ज्ञान योग में लगना माने शरीर और चेतन को भिन्न समझ, शरीर नश्वर होने की वजह से उस पर विशेष ध्यान न देना और मन पर दिग्विजय करना इस दुनियादारी में कठिन है। उसी प्रकार सब कुछ श्री ठाकुर जी के भरोसे छोड़कर भजन कीर्तन करना भी शायद व्यवहार जगत में कठिन है, जो भक्ति योग है। परंतु कर्म योग तो तत्परता से हमारे सभी के लिए संभव है और उसमें अगर भक्ति योग जुड़े तो फिर अद्भुत अनुभव हो जाते हैं। तो इसीलिए सबके लिए ऐसा कर्मयोग मार्ग, सबके लिए ऐसे कर्मयोग मार्ग पर हम चल रहे हैं भक्ति के आश्रय से। और इस सबको सेवा सेवा रूप से हम जब करते हैं समय निकाल के, तो यही हमारा निस्वार्थ कर्मयोग है। इसलिए हम KarmaYogi Sanstha है और हमारा मूल वाक्य कर्मयोग इति हरिभक्ति ऐसा है।